Assalamu alaikum students, I hope you all are doing fine. Today's topic of revision is osmosis. First point is definition of osmosis. It is the movement of water across semi permeable membrane. ठीक है, जहाँ पे सल्यूट की कंसंट्रेशन कम होगी to higher solute concentration. Next आपके पास है डेफिनेशन टोनिसिटी की। रिलेटिव कंसंट्रेशन को हम लोग of relative concentration of solute in the solution जब उनको कंपेयर किया जाएगा तो वो टर्म आपके पास टोनिसिटी कहलाती है। फर्स्ट पॉइंट आपके पास hypertonic solution, then hypotonic and isotonic. Hypertonic में आपके पास सल्यूट कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी, हाइपोटोनिक में सल्यूट कंसंट्रेशन कम होगी और आइसोटोनिक में इक्वल कंसंट्रेशन होगी of solutes in both solutions. जैसा कि इस डायग्राम में आपको पूरी हम लोगों ने एक्सप्लेनेशन की थी during class. Next topic is water balance problems. First paragraph में हम लोगों ने डिस्कस किया था water balance problems in animal cells and second water balance problems in plant cells. ठीक है, हम लोगों ने तीनों कंडीशंस इसमें डिस्कस की थी, आपको याद होगा animal cell in isotonic solution, animal cell in hypotonic solution and then hypertonic solution. जो कंडीशंस हम लोगों ने जिस तरह इसको डिस्कस किया था बेटा, वैसे ही आप लोग इसको याद कर लेंगे। सेकंड पैराग्राफ की मार्किंग भी आप लोगों को याद होगी, हम लोगों ने की थी, उसी तरह ही आप लोग इसको एक बार फिर चेक कर लीजिएगा। टर्गर प्रेशर की definition, what is turgor and then what is plasmolysis, plasmolysis. This is important for short question and MCQs. Diagram की एक्सप्लेनेशन आपको याद होगी तो एनिमल सेल में हम लोगों ने तीनों कंडीशंस को स्टडी किया था विद डायग्राम, और ये आप लोग इसकी भी अच्छी तरह रिवीजन कर लीजिएगा। एनिमल सेल की केस में वाटर की इनटेक बहुत ज़्यादा हो जाएगा इन हाइपोटोनिक सोल्यूशन, उसकी वजह से सेल रप्चर्ड हो सकता है। आइसोटोनिक में जितना वाटर एंटर कर रहा है उतना ही रिलीज भी हो जाएगा। और जब हाइपरटोनिक सोल्यूशन की बात करते हैं तो वाटर का एक्सेस रिमूवल हो रहा है, इसलिए सेल्स श्रिंक हो जाएंगे। In case of plant cell, hypotonic solution में वाटर एंटर कर रहा है, जिसकी वजह से नॉर्मल स्टेट में होगा सेल। फिर अगर आइसोटोनिक की बात करते हैं तो सेल फ्लैसिड कंडीशन में आ जाएगा और हाइपरटोनिक में सेल्स श्रिंक हो जाएंगे क्योंकि एक्स्ट्रा रिमूवल ऑफ वाटर यहाँ पर हो रहा है। Next point is osmosis and guard cells. आपको याद होगा स्टोमेटा का स्ट्रक्चर हम लोगों ने डिस्कस किया था ड्यूरिंग डे टाइम और नाइट टाइम में दो कंडीशंस आपके पास, किस तरह से स्टोमेटा के जो गार्ड सेल्स हैं वो काम करते हैं और ऑस्मोसिस की प्रोसेस से किस तरह से आपके पास वाटर मूवमेंट होती रहेगी। सेल्स जो हैं ग्लूकोज बनाते हैं ड्यूरिंग डे टाइम, वहाँ पे हाइपरटोनिक कंडीशन है, ठीक है, वाटर यहाँ पे एंटर करेगा और वो स्वेल्ड फॉर्म में चले जाएंगे। फिर अगर नाइट टाइम की बात करते हैं तो सोल्यूट कंसंट्रेशन क्योंकि गार्ड सेल्स में कम है तो वाटर वहाँ से लीव करता जाएगा और सेल्स फ्लैसिड कंडीशन में आ जाएंगे। Next topic is application of knowledge about semi permeable membrane. Semi permeable semi permeable membrane से रिलेटेड नॉलेज को यूज़ करके हम लोग आर्टिफिशियली सिंथेसाइज्ड मेम्ब्रेन्स बना रहे हैं और उसको बैक्टीरिया वायरसेस की सेपरेशन के लिए यूज़ किया जा रहा है क्योंकि बैक्टीरिया semi permeable membrane में से पास नहीं हो सकता। उसके अलावा वाटर ट्रीटमेंट वगैरह में इसको यूज़ किया जा रहा है, मेम्ब्रेन बेस्ड फिल्ट्रेशन सिस्टम्स बनाए जा रहे हैं और इस प्रोसेस में जो semi permeable membranes हैं वो सॉल्ट को सेपरेट करती हैं from water. This process is known as reverse osmosis. Okay class, thank you, अल्लाह हाफिज़।